Okay, what is meta tag? Meta tag क्या है, पहले हम डिफिनीशन देखते हैं। The meta tag element is use to specify the page description, keyword, author and the other meta data. And meta data used by browser how to display the content by search engine, keywords and the other web service. देखो ये कह, ये कह रहा है कि जो Meta Tag होता है हमारा, ये यूज किया जाता है हमारा जो वेब पेज है उसके अंदर डिस्क्रिप्शन लगाने में, ऑथर को बताने में और Meta डेटा। Meta डेटा क्या है? Meta डेटा, Meta डेटा वो होता है इंफॉर्मेशन अबाउट इंफॉर्मेशन। कुछ ऐसा है जो हमने लिखा हुआ है पेज के अंदर, ठीक है, उसके बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन देना, शॉर्ट इंफॉर्मेशन अगर हम दे दें तो उसे हम बोलते हैं meta data, data about data इसे हम बोलते हैं, ठीक है। और ये क्यों होता है? हम सर्च इंजन में अपनी वेबसाइट को रैंक कराने के लिए, SEO में रैंक कराने के लिए हम यूज करते हैं, ठीक है। चलो देखते हैं क्या क्या आता है Meta डेटा के अंदर। तो Meta डेटा के अंदर हमारा पहले हम कैरेक्टर सेट बताते हैं कि कौन सा कैरेक्टर सेट हम यूज करने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद व्यू पोर्ट बताते हैं कि कैसे हमारा वेबसाइट जो होगा डिस्प्ले कैसे होगा। ये यूजर को शो नहीं होगा, ये सिर्फ डेवलपर को शो होगा, ठीक है, जो डेवलपर मोड में जाके कंसोल में हम जाके देख सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन लिखना होता है हमें अपने कंटेंट के बारे में, जैसे कि हमने लिया a fascinating journey through the space exploration, हमारा टाइटल है एक्सप्लोरिंग द सोलर सिस्टम, ठीक है। तो उसके बारे में हमने यहाँ पे उस, उस कंटेंट के बारे में थोड़ा सा यहाँ पे लिख दिया गया कि हमारा जो अंदर कंटेंट लिखने वाले हैं बॉडी के अंदर यही है, मतलब डेटा अबाउट डेटा, इसी को बोलते हैं Meta डेटा, ठीक है। हमने उस कंटेंट का थोड़ा सा बता दिया, डिस्क्रिप्शन है ये हमारा, जो कि जब हम कोई वेबसाइट सर्च करते हैं तो वहां पे शो होता है। जैसे कि मैं अभी करके दिखाता हूँ, हम यहाँ पे सर्च करेंगे लाल किला, ठीक है, तो यहाँ पे देखो कोई वेबसाइट आ रही होगी ओपन, जैसे कि यहाँ पे देखो Red Fort old Delhi history facts, और यहाँ पे ये जो दो लाइन लिख के आ रही है ना, ये हमारा है Meta डेटा, जो हम SEO में रैंक करने को, रैंक करने में हेल्प कर रही है इस वेबसाइट को। अगर हम इसको यहाँ पे खोलें तो अभी वहाँ पे शो, और यहाँ पे जाके इंस्पेक्ट करें, एलिमेंट्स में जाएं और यहाँ पे हेड के अंदर देखो मेटा नेम के अंदर, यहाँ पे देखो मेटा नेम के अंदर डिस्क्रिप्शन कंटेंट में लिखा है Red Fort Mughal Mughal fort in Delhi, old Delhi, India, built by Shahjahan in the mid seventeen century. ऐसे देखो यहाँ पे दो लाइन लिखा गया है, यही है डिस्क्रिप्शन जो कि इस वेबसाइट को रैंक करने में हेल्प कर रहा है। और यहाँ पे देखो दो, दो तरह से बताया गया है, यहाँ पे कीवर्ड्स के लिए एक कंटेंट दिया गया और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन दिया गया है, ठीक है। अब आते हैं हम अपने टॉपिक पे, और यहाँ पे देखो कीवर्ड्स लिखा गया है कि किस बारे में हम बात करने जा रहे हैं। देखो हमारा जो title exploring the solar system, वो प्लैनेट्स के बारे में है, एस्ट्रोनॉमी के बारे में, स्पेस एक्सप्लोरेशन के बारे में, ठीक है। तो हम कीवर्ड्स उसके, आ, उसके बारे में लगा देते हैं ताकि हमारा रैंक कर सके वेबसाइट। अब ऑथर कौन है, ऑथर कोई भी हो सकता है, आप हो सकते हैं या कोई भी हो सकता है, ठीक है। तो ऑथर हम जॉन डो डाल दिए हैं। अब हम उसके बारे में लिख देंगे। यहाँ पे टाइटल जो लिखे हैं, हमारा टाइटल वहाँ पे शो होगा। जैसे कि अगर हम इस, इसको रन करें।
तो देखो एक्सप्लोरिंग द सोलर सिस्टम, हमारा देखो यहाँ पे टाइटल शो हो रहा है एक्सप्लोरिंग द सोलर सिस्टम, जो कि हमने यहाँ पे लगा रखा है यहाँ पे, ठीक है। और ये हमारा एच वन है जो बॉडी टैग के अंदर आ रहा है, ये जो हमारा एच वन है। और ये पैराग्राफ के अंदर जो हमारा कंटेंट है इसके बारे में हमने थोड़ा सा यहाँ डेटा दिया हुआ था, ये उसकी डिटेल, ये हमारा सारा कंटेंट है और इसका थोड़ा सा मेटा डेटा है। I hope you understand, that's all about the meta tags.